साथियों, हमारे यहाँ कुछ महानुभाव कहते रहते हैं कि modi ने, हमने प्रधानमंत्री तो बना दिया, modi ने किया क्या? आज पहली बार मैं ऐसी बात बताना चाहता हूं जिसके बाद बड़े-बड़े विरोधी जो दिन रात हमारा विरोध करने में ही अपनी ऊर्जा खपाते हैं, वो मेरा ये भाषण सुनने के बाद टूट पड़ने वाले हैं, मुझे पता है। लेकिन मुझे लगता है मुझे बताना चाहिए। मेरे जो साथी, जो मेरे परिवारजन है, जो झुग्गी झोपड़ी में जिंदगी जीते थे, जिनके पास पक्की छत नहीं थी, ऐसे 3 crore परिवारों को इस कार्यकाल में एक ही योजना से lakhpati बनने का अवसर मिल गया है। इस देश में मोटा-मोटा अंदाज करें तो 25-30 crore परिवार है, मोटा-मोटा अंदाज करें, उसमें से इतने छोटे से कार्यकाल में 3 crore गरीब परिवार lakhpati बनना, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। अब आप कहेंगे modi इतना बड़ा क्लेम कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं? PradhanMantriAwasYojana के तहत देश में जो करीब करीब 3 crore घर बने हैं, आप उनकी कीमत का अंदाज लगा दीजिए, ये लोग अब lakhpati हैं। 3 crore पक्के घर बनाकर हमने गरीब परिवारों का सबसे बड़ा सपना पूरा किया है। साथियों, मुझे वो दिन भी याद आते हैं जब तमाम प्रयासों के बावजूद Uttar Pradesh घरों के निर्माण में आगे नहीं बढ़ रहा था। आज Lucknow में ही, और जब मैं आज Lucknow में हूं तो मुझे लगता है जरा विस्तार से ये बात बतानी चाहिए, बतानी चाहिए ना? हाँ, आप तैयार हैं। <laughs> हमारी अर्बन प्लानिंग कैसे राजनीति का शिकार हो जाती है, ये समझने के लिए भी यूपी के लोगों को ये जानना बहुत जरूरी है।
साथियों, गरीबों के लिए घर बनाने का पैसा केंद्र सरकार दे रही थी, बावजूद इसके 2017 से पहले, योगी जी के आने से पहले की बात कर रहा हूं, 2017 से पहले यूपी में जो सरकार थी वो गरीबों के लिए घर बनवाना ही नहीं चाहती थी। गरीबों के लिए घर बनवाओ, इसके लिए हमें पहले जो यहां सरकार में थे उनसे मिन्नतें करनी पड़ती थी। 2017 से पहले पीएम Awas Yojana के तहत यूपी के लिए 18,000 घरों की स्वीकृति दी गई थी, 18,000। लेकिन जो सरकार यहां थी उसने गरीबों को पीएम Awas Yojana के तहत 18 घर भी बनाकर नहीं दिए। 18,000 घरों की स्वीकृति और 18 घर भी न बने। मेरे Uttar Pradesh के भाइयों बहनों, ये चीजें आपको सोचनी चाहिए। आप कल्पना कर सकते हैं, 18,000 घरों की मंजूरी थी, लेकिन उन लोगों ने गरीब के लिए 18 घर भी नहीं बनाए। पैसा था, घरों की स्वीकृति थी, लेकिन तब जो यूपी को चला रहे थे वो इसमें लगातार अड़ंगा डाल रहे थे। उनका ये कृत्य यूपी के लोग, यूपी के गरीब कभी नहीं भूल सकते। साथियों, मुझे संतुष्टि है कि योगी जी की सरकार आने के बाद यूपी में शहरी गरीबों को 9 लाख घर बनाकर दिए गए हैं। शहर में रहने वाले हमारे गरीब भाई बहनों के लिए अब यूपी में 14 लाख घर निर्माण के अलग-अलग चरणों में है। अब घर में बिजली, पानी, गैस, शौचालय ऐसी सुविधाएं भी मिल रही हैं, तो गृह प्रवेश भी पूरी खुशी के साथ, आन बान के साथ हो रहा है।